नमस्कार साथियों चंदन कुमार विकास कुमार वर्सा राज कुमार परजापती जी आप सभी को गुड मॉनिंग नमस्कार सुबा का और हम लोग आज तिसरी बार मिल रहे हैं इस करंट अफेर्स के सेशन को ले करके और आसा है कि धीरे धीरे जो हैं चीजे और सही होती चली जाएंगी और जो अगामी दरोगा परिक्षा है 26 दिसंबर को और उसके बाद 23 जनवरी को हम लोग का BPSC सिविल सेवा की प्रारम्भिक परिक्षा है इन सभी में आप देखेंगे कि जो हम लोग का ये करंट अफेर्स का जो ये सेशन चल रहा है अभी इसमें से बहुत सारे आएंगे आपको और इसका निशन दे आपको फायदा होगा तो आप जितनी जल्दी जूर सके साथियों उसके बाद हम लोग जो भी क्वेस्टन होगा मैं आप लोगों को मौका दूंगा कि आप लोग वहां पर पहले अपना एक आंसर लगा सके उसके बाद सही होगा या ग कैबनेट की वर्चुल बैठक में कितने एजेंडों पर मुहर लगाई ठिक है उन्होंने कितने एजेंडों पर यानि उनकी कैबनेट ने जो है कुल कितने ये पर अपना फैसला सुनाया कि हम कौन-कौन सा एजेंडा लेकर करके चलेंगे भाई अब 8 जुन 2021 को तो 54 हां बिल दिया भी 11 चलिए ठीक है बहुत बढ़िया और अलुन कुमार ने दिया 12 11 राहुल कुमार ने दिया तो संदीब कुमार तमाम साथी जो है वो दे रहें उत्तर भी ठीक कि कितने एजेंडों पर उन्होंने मुहर लगाई इसका उत्तर जो मेरे पास है उसका अमसार यह है दस दस एजेंडों पर इन्होंने मुहर लगा दिया ठीक है 69 सवाल नंबर 59 अठारा जुन 2021 को बिहार में किस महान नेता की 134 जयनती मनाई गई डॉक्टर राइंदर परशाथ डॉक्टर अनुगर नायन सी बाबु जग जुवन राम डॉक्टर शतेंद सीना तो अठारा जुन 2021 को किस महान नेता की 134 जयनती मनाई गई ठीक है तो इसका उत्तर जो है वह बता दीजी किस महान नेता की यह हिंड में देता हूं बिहार के पहले उपमुखमती रहे है यह ठीक है तो उन्सट का उत्तर जो है आया रागनी कुमारी का गलत जवाब रिमजिन कुमारी का पहला सही जवाब बिंदर कर बस्वान सही है डॉक्टर अनुगर अनायन सिंग बिहार के पहले उपमुखमती और बाद में बिहार के मुखमती बने थे इनके बेटे 37 सिनावी बिहार के मुखमती बने थे और इनके पोते निखिल कुमार जो है वो भार कुना काल में बिहार के कि जिले में मिशन ऑक्सिजन शुरू किया गया कि मिशन ऑक्सिजन शुरू किया था पत्ना अरवल जहानाबाद अथवा मुंगेरे ठीक है तो आपको यह बताना है साथियों अरुन कुमार जी गुड मॉनिंग तो आप लोग इसका उत्तर जो है बता दे कि इसका उत्तर क्या होगा कुणा काल में बिहार के कि जिले मिशन ऑक्सिजन शुरू किया गया था तो 71 का उत्तर जो है ठीक है चलिए आए देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा इसका उत्तर है जहानाबाद जहानाबाद मिशन ऑक्सिजन जान है तो जहान है जहानाबाद है ठीक तो इसका उत्तर जो होगा वो जो है इसका उत्तर C है ठीक मिशन ओक्सिजन जहानाबाद में शुरू किया गया था 76, 74 सवाग, 7 जुन 2021 को भारत को सेवत राश्ट आर्थिक एवं सवाजिक पस्ट में चुना गया है जिसमें भारत का करेकाल होगा 2021 से 25, 2022 से 27, 2022 से 24 या 2021 से 22 सेवत राश्ट आर्थिक एवं समाजिक परिश्ट डैट मींज इको शुक्ष सेवत राश्ट का एक च्छा अंगों में से एक प्रमुख अंग है भारत का करेकाल आपको जो है इसमें बताना है साथियों कि 76 का उत्तर जो है वह क्या होगा 76 सा इसमें कारेकाल जो होता है इको शुक में इसमें 24 से होते हैं और हर साल 18 से जो है वो रिटायर कर जाते हैं हर साल 18 से जो है वो रिटायर कर जाते हैं ठीक है तीन वर्स का कारेकाल होता है मैं बता दूं आप लोगों को उत्तर वे सही नहीं आ रहा है ठीक है 1 जनौवरी 2022 से 31 दिसंबर 2024 1 जनौवरी 2022 से 31 जंबर 2024 3 वर्सों का करेकाल होता है ठीक है तो अरुम कुमार, राहुल कुमार, अमनोर्मा, रिमजिम कुमारी आप सभी का ब्रिंदर कुमार पस्वान आप सब का उत्तर जो है वो शही हाली में बिहार में कौन से जिले में राजे का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क विक्षित करने की गई है गया पटना मुझपरपूर अथवा मोतिहारी हाली में बिहार में कौन से जिले में राजे का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क विक्षित करने की गई है गया पटना मुझपरपूर अथवा मोतिहारी खीक है तो आपको यह बताना है शचत्तर का उत्तर, राजे का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क जो है, वह कहां होगा, ठीक, तो अरुन कुमार का उत्तर जो है, वह आया है, यह जो है, राजे का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क, विक्सित ने घोशना जो की गई है, उसका उत्तर है, गया, ठीक तो यह वो सही नहीं है, अठतरों सवा, ठीक है, अठतरों सवा, किस टीम ने उत्तर पर इसको हरा कर, हाली में, विजय हजारे टोफी का खिताब जीता, चंडीगर, मुंबई, दिनली, अथवा, सोराष्ट, सोराष्ट टीम, जो है वो गुजरात से आती है, ठीक है, तो आपक तो इसका उत्तर पताने, अठतर का, राहुल कुमार सामने, स्क्रीन पर दिखने के बाद, सभी लोग यह लगाने लगे, आप अठतर का उत्तर पताईए, आंसर देख करके, स्क्रीन पर आंसर देख कोई भी सही उत्तर देता है, मजा तो तब है, जब आप स्क्रीन पर उत् तो 78 का उत्तर जो है पुजा कुमारी ने सबसे पहले दिया है भी ठीक है चलिए तो सही उत्तर अरुन कुमार पुजा कुमार को अरुन कुमार और विकरम कुमार आप सबका उत्तर जो है वो सही है मुंबई ने विजय हजारे टॉफी में इस क्रिकेट जैंपेंसिप में मुं सब्सक्राइब के 59 सब्सक्राइब कि सहाइता से विक्सित किया गया भाइद का पहला उन्नत को सिक्षान संस्थान विश्व को सल केंद्र का हाली में कहां उठगाटन किया गया है हाली में कहां उठगाटन किया गया है तो आपको 79 का उत्तर आपको बताना है साथियों ठीक है 79 का उत्तर जो हुआ बता दीजिए SI विकास बैंक ADB इसका हेट क्वार्टर जो है वह फिल्पीन्स के राधानी मनीला में है 1966 में इसकी अस्थापना की गई थी भाइद का पहला उन्नत कौसल परसिक्षन संस्थान World Skill Center का हाली में कहा उर्गाटन किया गया है इसका उत्तर जो है तमाम साथी सही दे रहे हैं इसका उत्तर है अमनोर्मा आरून कुमार आप लोग उत्तर बिरंदर पसवार आप लोग इकरम गलत है इसिस भून आप असिवा, सावाल नंबर असी निलजित कि सखिलारी ने मार्च 2021 में उलम्पिक महिला व्यक्तिकट तलवार बाजी विमन्स इंडिविज्वल शैब्रे क्वालिफाई करने वाली पहली भारतिय फेंसर बन गई फेंसर का मतलब तलवारबाज और तलवारबाजी को अंग्रेजी में शैब्रे बोलते हैं मेधा सर्मा, भवानी देवी नेहा वर्मा, अथवा शुप्रिया दत्ता तो आपको इन चारों बताना है कि उलम्पीक लेख क्वालफाई करने वाली हमारी पहली तलवारबाज रिम्जिन कुमारी ने उत्तर दिया असी का बी सबसे पहले, अमन वर्मा असी का बी, और चंदन कुमार असी का बी, पुजा कुमारी, बेंदर पस्वान राहुल कुमार, अरुन कुमार, बिक्रम कुमार तो आप सभी का उत्तर जो है, संदीब कुमार आप सभी का उत्तर, भवानी देवी बिल्कुल सही है तमिल नाडू से हैं भवानी देवी तमिल नाडू से हैं भवानी देवी बिल्कुल सही तो सबसे पहले दिम्जिमिन उतर दिया चलिए आए बढ़ते हम लोग किस संखन ने महिला स्रिश्री करण को लक्षित करते हुए विभिंग छेत्रों में आपसी सहयोग बढ़ाने के लिए महिला और बाल विकास मंत्राले के साथ एक समझोता ग्यापन पर मास 2021 महस्ताक्षर किये किस संखन ने महिला स्रिश्र्प्दिकरण को लक्षित करते हुए विभिंग छेत्रों में आपसी सहयोग बढ़ाने के लिए बालिष्री मंत्राले साथ एक समझोता कि आपन पर माद 2021 महस्ता आक्षर किये नितिय आयो इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन इन्वेस्ट इंडिया अत्वा भारतिय उद्योग परिशंग तो साथियो आपको इसका जवाब देना है 81 का बिंदर कुमार पास्वान जी ने दिया अमन वर्मा ए खुश्बूरानी ठीक है संदीप ए पुजा कुमारी बी और उन ए विक्रम ए चली तो इसका उत्तर जो है वह है इन्वेस्ट इंडिया इन्वेस्ट इंडिया यह कि संधन इन्वेस्ट इंडिया ने महिला से दिकरणों को लग्षित करते होगे विविविन चेत्रों में आपसी से बढ़ाने के लिए महिला और बाल विकास मतरले के साथ एक समझता किया है इस संधा गठन 2010 में किया गया था ताकि विविविन चेत्रों में निवेस्ट को अध्या बढ़ाया जा सके और इसे माध्यम से जो है वह पार को पुछ सांद दिया सके तो यह मख्या और बाक्स बाल हैस विकास मतरले के साथ जो समुझता किया गया है और या benहां में किन कि कि 119 देशने तो आपको यह बताना है कि दुस्तलिक का मतलब होता है उस देश की भासा में दोस्ती के लिए हाथ बढ़ाना तो दुस्तलिक दुस्तलिक है वह दोस्तलिक है वह दोस्त सब्ध यही से आया है भारत में दोस्तलिक टू के दुस्य सजक्रन में भात के साथ किसने भाग लिया तो बिराशी का उत्तर जो है संदीब, स्रवन, बिरंदर, अमन वर्मा आप सभी का उत्तर उजबेकिस्तान बिल्कुल सही है 83 मार्ज 2021 में इंटरनेशनल सुटिंग स्पोर्ट फेडरेशन ISSF शॉटगन मिश्व कब 2021 कहां आयुज़ित की गई इंटरनेशनल सुटिंग स्पोर्ट फेडरेशन मार्ज 2021 में कहां आयुद की गई काहिरा, मिश्र सेंट पिटर्सबग, रूश लिस्मन, पूर्टगाल अथवा, मैर्डिड, स्पेन तो आपको 83 का उत्तर जो है वह बता देना है बिलकुल उज्वेकिस्तान ता पिशली का उत्तर इसका उत्तर जो है आप लोगों को दे देना है कि 83 का उत्तर जो है कहां है, ठीक है शाथियों, तो 83 का उत्तर जो है अब आप लोग दे दीजिए ताकि सहीर है 83 का उत्तर इमजिम ने दिया सबसे पहले C चलिए International Shooting Sports Federation जो है, कहां है अरुन कुमार चन्दन कुमार D अरुन कुमार B, अमन वर्मा C पुजा C, राहुल D चलिए, ठीक है तो जो मेरे पास जो है विकल्प, उसका उत्तर है काहिरा मिश्र काहिरा मिश्र तो अब तक किसी का जवाब जो है वो सही नहीं रहा 84 किस बैंक ने भागाद का पहला वियरेवल पेमेंट डिवाइस वियर एन पे लॉंज किया है, इसका मतलब कि हम लोग जो हाथ में आप देखते होंगे जो रिस्ट टैप को होता है ये वियरेवल पेमेंट डिवाइस वियर इन वियरेवल ये कड़े की तरह होता है और इस पर एक तरह का जैसे कैसे घड़ी हम जो पहनते हैं वैसी होता है ये वियरेवल डिवाइस आप अपना बटुआ घर भी छोड़ कर के आएंगे तो भी इसकी सहायता से जो है आप पेमेंट कर सकते हैं साथियों ठीक है तो इसका उत्तर 84 का उत्तर जो है वह शागर ने दिया डी ठीक है शागर ने दिया डी एक्सिस बैंक जो कि पहले यूटी आई बैंक के नाम से जाना जाता था एक्सिस बैंक भारत का तीसरा सबसेवला प्राइवेट बैंक पहले ये यूटी आई बैंक के नाम से जाना जाता था ठीक है एक्सिस बैंक इसको याद रखीगा प्राइवेट सेक्टर का हैं तो इसका उत्तर हुआ चुरासी का डी हुआ हम लोग इसमें आ जाते हैं सो मेगावाट शम्ता का भात का सबसे बड़ा तैता हुआ सवर उर्जा सहिंद्र दोयार इक्तिस तक चालू किया जाना है यह कहां इस्थीत है कच गुजरात पेदापली तिलंगाना कामुथी तमिलनाडू जैसलमेर राश्थान सो मेगावाट शम्ता का भात का सबसे बड़ा फ्रोटिंग शुर्ण अनर्जी प्लांट दोयार इक्ति साथियों ठीक है तो 85 का उत्तर जल्दी से दे लिजे तो इसका उत्तर में 85 का भी ध्रिम्जम कुमारी ठीक है राहुल कुमार अमन वर्मा ने सुहारा सोनुकुमार ठीक है पेदापल्ली तिलंगानाश्था पेदापल्ली तिलंगानाश्था इसका सही उत्तर है रिम्जम सबसे पहले दिया तो चलिए 66 भाग के दिरप्रा राजे को बांगलादे से जोडने वाले महत्रिश से तु θα बांगले डेश महत्रिपूल का निर्मान किस नदी पार किया गया है सुनई नदी फिनी नदी गाधर नदी अत्वा मधूमती नदी ठीक है आपको बताना है कि कौनसा इसका सही जवाब होगा साथियों तो 86 का उत्तर जो है बहुत असान है जिन लोगों ने भी करेंट अफियर्स को पढ़ा होगा उनके लिए ये कतई-कठीन नहीं है तो 86 का उत्तर रिम्जिम कुमारी ने दिया है भी सबसे पहले फेनी नदी रिम्जिम बिल्कुल सही दवाब आपका खुश्बूरानी ने दुसरा नमबर बेंदर पस्वान ने सी गलत उत्तर दिया संदीप ने भी सही, सुनु ने गलत, राहूल ने सही, अमनौरमन ने सही, आरियन राज आपका उत्तर भी सही है, स्वागत आरियन आज आपका, अरुन कुमार, पुजा कुमारी, आप सब का जो है सही है उत्तर, फिरनी न दी, 87 मार्च 2021 में कौन सा देश इरोप में आश्टर X नाम से अंत्रिक्स में सेन अभ्यास करने वाला पहला देश बन गया यानि अंत्रिक्स में सेन अभ्यास हम लोग अभी धर्तिप पर सेन अभ्यास कर रहे हैं यह अंत्रिक्स में सेन अभ्यास करने वाला पहला देश बना मार्च 2021 में कौन सा देश इरोप में आश्टर X नाम से अंत्रिक्स में सेन अभ्यास करने वाला पहला देश बना है 87 का B Aryan Raj ने लिखा France बहुत बढ़िया कुश्बू ने C रिमजीम ने कहा D C चलिए राउल कमा ने कहा D बहुत बढ़िया Aryan Raj सबसे पहले आपका उत्तर France France इसका बिलकुल सही जवाब है 88 सवाल किस देश ने मार्ज 2021 में 4 हेरोन टीपी मानो रहित हवाई वाहनो को 3 वर्ष के लिए भार्ते सना को पट्टे पर दिया है किस देश ने मार्ज 2021 में 4 हेरोन टीपी मानो रहित हवाई वाहनो को 3 वर्ष के लिए भारते सना को पट्टे पर दिया है, इसराइल, रूस, फ्रांस, अत्वा, उनाइटेट, किंग्डम ने, ठीक है, अनत्वा, उनाइटेट, किंग्डम ने दिया है, वो गलती से गया थारें राज, अगला सवाल होगा, तो पुजा कुमारी, 88 का ए, तमाम साथी, अधिकांस ज है, इसका जवाब दे रहे हैं, चलिए, ठीक है, तो अभी 88 का ए, जिन लोगों ने दिया है जवाब, वो बिल्कुल सही है, और आरें राज ने पहले ही जो 89 का जो सवाल थोड़े दिकले स्क्रीम पर आ गया था, उसका उत्तर में दे दिया था, बहुत अचा आरें, और 88 का उत्तर जो है, पुजा कुमारी, मिदुजाय, रिमजीम, अरून, अमन वर्मा, आप सबका उत्तर जो है, वो सही है, एटने, खेलो इंडिया, नेशनल विंटर गेम्स, 2021 का, दूसरा संस्क्रन कहां आयजित किया गया, लदाख, सिक्किम, हिमाजर पादेश, अच्वा, जम् संस्क्रन, जम्मु कस्मीर में हुआ था, दूसरा संस्क्रन जो है, वो कहां हुआ, तो, आरेम राज ने इसका उत्तर, पहले ही दिया था, आपको बताना इसका उत्तर, खेलो इंडिया, नेशनल विंटर गेम्स, 2021 का, दूसरा संस्क्रन कहां आयजित किया गया, तो, लड़ाक, सिक्किं, हिमाजर प्रदेश, जम्मु कस्मीर, जैसी बात है, चारो जो है, पहारी इलाके हैं, प्रवती इलाके हैं, और विंटर गेम्स जो है, यहीं पर होंगे, तो, जैसे, स्केटिंग हो गया, तमाम चीज़ जो बर्थ पे खिल जानोरी चीज़े होती हैं, यहीं होंगे, तो, सबसे पहले, अब, उत्तर जो है, आना, तमाम साथियों का सुरू हो गया है, यह फिर से एक बार, जम्मु कस्मीर में ही है, पहला संस्क्रन भी, जम्मु कस स्मीर, ठीक है जाती हो, तो, आप लोग इसका उत्तर याद रखेगा, यह, जम्मु कस्मीर है, न कि लदाख, न बेव, पीवी सी, अधारित, आईसमान कार्ड परदान करने के लिए, राष्टिय स्वास्तिय प्राधिकरण, एनेचे के साथ, एक सम्झोता ग्यापन पर फर इसका उत्तर क्या है, नबाड, आईसमान कार्ड परदान करने के लिए, राष्टिय स्वास्तिय प्राधिकरण, नेशनल हेल्थ अथोरिटी के साथ, एक सम्झोता ग्यापन पर, फरवरी 2021 में किस संक्ठन ने हस्ताक्षर की है, ठीक है, बताना है आपको, 90 का उत्तर, सबसे पहरे रिमजीन कुमारी ने दिया, सी, चलिए, आएए देखते हैं, इसका उत्तर क्या है, अश्मान कार्ड परदान करने के लिए, जो सम्झोता किया गया है, एनेचे के द्वारा, वो किया गया है, एलेक्ट्रोनिक्स और सुचना परद की मंत्रा है, इसके मंत्री भी, रे दिया है, चंदन ने भी सही दिया है, मुझाय ने भी इसका उत्तर जो है वो सही दिया है, अमन वर्मा, आप सब ने इसका उत्तर सही दिया है, एक्यान, निलकित, किस देश को, Export-Import Bank of India, Exim Bank से, फर्वरी 2021 में, 7.35 मिलियन डॉलर मुले की, रिम ब्योस्था प्राप्त निलकित, किस देश को, Export-Import Bank of India से, फर्वरी 2021 में, 7.35 मिलियन डॉलर मुले की, रिम ब्योस्था प्राप्त हुई है, याद रखे के साथ हो, इंपोर्टेंट सवाल है, एक्जीम बैंक, Export-Import Bank ये स्थापना, उनिस्व बिरासी में की गई थी, और इसने अभी, एक देश को लोन दिया है, 7.35 मिलियन डॉलर का, तो इसका उत्तर, आप में से कुछ साथियों ने दिया, 91 का C, चंदन कुमार ने D, संदीब कुमार ने सही उत्तर दिया है, इसका उत्तर है, निकारा गुवा, निकारा गुवा, तो आज साथियों, इसी के साथ, इससे, सत्र का जो है, म मिलेंगे अगले दीन साथियों जो यह सारे जो क्वेस्टेंस आप अभी देख रहे थे वह इस बुक में आप देख सकते हैं युनिक निव भाप्ति पॉब्लिकेशन के इक्जाम सक्षेज में जो कि बिहार पुलिस अवर निक्षक दरोगा यानि दरोगा के पांदिक प्रद कारिया पाना चाहें तो इस हेल्प्लाइन नंबर पर पास सकते हैं जो आपके इस्क्रीन पर दिख रही है और आप कॉल टाइम देख सकते हैं शुबा नौबश से सामके च्वबरे तक साथ हैं और इसी के साथ आप युनिक निव भाप्ति पॉब्लिकेशन के इस चैनल को अधिक सदिक like करें share करें और subscribe करें आप सभी का दिन शुब हो और इसी तरह प्रेम पुरूख हम सब जोए रहें प्रिक्षा के त्यारी को पूरे आत्मिश्वास के साथ आप लोग दें और आज अब मुझे इस प्रफॉर्म से यानि कुमार प्रियांग को जाने की इजाज देश आती हैं आप स्रीका दीन सुब हो आप सभी को मेरा धन्यवाल ठीक है थैंक यू